नमस्कार दोस्तों, मैं राजेश कुमार आपका एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल Adpro Tech में। दोस्तों, टू वीक पहले मैंने एक माइक्रो कैप कंपनी के बारे में बताया था जिसका कि ये वन रुपी share price था और अब वो दो वीक में 50 परसेंट इंक्रीज हो चुका है। आज उसका क्लोजिंग प्राइस 152 है, तो 52 परसेंट ये इंक्रीज हो चुका है। दोस्तों, आज ऐसे ही एक स्मॉल कैप की कंपनी लेके आया हूँ। आज ये माइक्रो कैप की कंपनी नहीं है बल्कि स्मॉल कैप की कंपनी है, इसका जिसका कि प्राइस अभी 136, 137 चल रहा है। तो दोस्तों, आज मैं जो कंपनी के बारे में बताने वाला हूँ इसके बारे में बताऊंगा कि आखिर इसमें सडन ट्रिगर क्या आया है। आपने बहुत सारे एनालिसिस देखे होंगे यूट्यूब पे और बहुत सारी जगह आपने देखे होंगे जिसमें वो लोग चार्ट देख करके, टेक्निकल एनालिसिस करके चार्ट देख के उसका बताते हैं या उसके पिछला रिकॉर्ड बताते हैं कि एक साल में इतना रिटर्न हुआ, दो साल में इतना रिटर्न हुआ, एक महीने में इतना रिटर्न हुआ, तो आगे रिटर्न देगी। तो हमारा एनालिसिस वो नहीं है। हमारा एनालिसिस ये है कि कंपनी के अंदर ऐसा क्या ट्रिगर आया है, क्या ऐसा पॉजिटिव होने वाला है जिससे कि कंपनी को प्रॉफिट ज़्यादा होगा। तो हम इसको एनालिसिस करते हैं। जो हमारी टीम है इस पर लगी रहती है कि कंपनी में ग्रोथ होने के चांसेस क्या है, और मैं आपको ये भी बताऊंगा कि इस कंपनी में रिस्क क्या है, और उसमें मैं आपको डिस्क्लोजर भी दूंगा कि मैं इसमें क्या कर रहा हूँ। तो यहाँ पर जो मैं एनालिसिस बताऊंगा इसका हर पॉइंट बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो आप इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। अगर आपने कुछ मिस किया तो आप शायद सही एनालिसिस नहीं कर पाएंगे, तो आप इस वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा। तो आज जो मैंने सेलेक्ट किया है शेयर, ये एक textile company के शेयर है। और इस textile company, जैसा कि आप जानते होंगे, पिछले कई सालों से उतना ग्रोथ उसका नहीं था, लेकिन सडन इसमें क्या ट्रिगर आया है textile company में, जिसके कारण आज मैं इस शेयर को लेके आया हूँ। और textile company के अंदर मैंने Bannari Amman Spinning Mills का ही क्यों लिया है, तो ये भी मैं बताने वाला हूँ कि आखिर क्या अभी ट्रिगर इसमें आया है। तो चलिए इसको आगे देखते हैं। तो इसमें ऐसा है कि कुछ तो न्यूज़ है यूएसए से आ रही है और जिसके कारण इसमें कुछ पॉजिटिव ग्रोथ होने वाला है। तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ कि इसमें क्या है। तो सबसे पहले बता दूँ कि ये जो शेयर है Bannari Amman Spinning Mills Ltd का, इसका करंट भाव अभी चल रहा है 135, 136, 137 चल रहा है। और ये एक textile company है, तमिलनाडु की कंपनी है। इनका textile company में एक वैल्यू चैन कंपनी है। ये cotton yarn से लेकर के टेक्सटाइल फैब्रिक सब कुछ बनाती है और इसका विंड पावर जनरेशन का भी काम है। इसका अपना एक ब्रांड है बिड्स, इसका एक अपना ब्रांच है बिड्स, जिसके प्रोडक्ट, इसके जो प्रोडक्ट्स हैं, कपड़े हैं, वो ऑनलाइन फ्लिपकार्ट पे भी सेल करती है और इनके तमिलनाडु में बहुत सारे अपने शॉप्स भी हैं। ये एक्सपोर्टर है, cotton yarn का एक्सपोर्ट करती है, गारमेंट्स का एक्सपोर्ट करती है। तो देखते हैं कि इसमें सडन ट्रिगर क्या है। तो सडन ट्रिगर ये बताने से पहले मैं आपको बता दूँ कि पिछले कई सालों से जो यार्न प्रोड्यूसर हैं या गारमेंट्स प्रोड्यूसर हैं, इसको उतने अच्छे प्राइस नहीं मिल रहे थे और इसलिए ये सेक्टर उतना अच्छा परफॉर्म नहीं कर रहा था। लेकिन अभी एक यूएसए से न्यूज़ आई है कि यूएसए ने चाइना की एक बड़ी कंपनी XPCC को बैन किया है। मतलब वहाँ से बनने वाली cotton yarn या उसका कोई भी गारमेंट्स बन फैब्रिक्स वहाँ से इंपोर्ट नहीं करेंगे। तो अब प्रॉब्लम ये होता है कि अगर वो वहाँ से इंपोर्ट नहीं करेंगे तो कहाँ से इंपोर्ट करेंगे। तो इसके लिए अब वो एक अल्टरनेटिव सोर्स ढूंढ रहे हैं जो कि इंडिया में ढूंढ रहे हैं। इंडिया में जो मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है, स्पेशली यार्न का प्राइस अभी काफ़ी बढ़ गया, फोर्टी परसेंट इंक्रीज हो गया, क्योंकि अभी इंडिया से इसका डिमांड ज़्यादा हो गया है। तो अब देखते हैं कि जो यूएसए ने बैन लगाया है चाइना की गवर्नमेंट कंपनी XPCC से बना हुआ यार्न या उसका cotton से बने हुए ड्रेस मटेरियल पे या टेक्सटाइल पे जो बैन लगा है, उसका क्या इम्पैक्ट आएगा। तो एक एग्जांपल आपको बताता हूँ कि जैसे कुछ समय पहले यूएसए ने चाइना से केमिकल इंपोर्ट पे बैन लगाया था, कि तो उससे क्या हुआ कि जो उसके बाद उन्होंने बहुत सारे अल्टरनेटिव सोर्स ढूंढा और इंडियन कंपनी से केमिकल लेना स्टार्ट किया। तो इस तरह से इंडिया में जितनी भी केमिकल कंपनी वो फुल कैपेसिटी पे काम करने लगी। तो उसी तरह से अब जब उन्होंने टेक्सटाइल और cotton yarn पे बैन लगाया है तो अब वो अल्टरनेटिव इंडिया में ढूंढ रहे हैं। और इंडिया में जो कंपनी है, textile company है, cotton yarn बनाने की कंपनी है, उनके लिए एक बहुत ही अच्छा मौका है। और अगले दो तीन क्वार्टर अगले दो तीन क्वार्टर में ये लोग बहुत ही बम्पर कमाई करने वाले हैं। तो ये तो हुई बात textile company की कि textile company bumper profit करेगी, लेकिन इसके अंदर मैंने जो कंपनी सेलेक्ट किया है वह है Bannari Amman Spinning Mills. ये कंपनी मैंने क्यों सेलेक्ट किया है, इसके पीछे क्या रीज़न है? तो इसका रीज़न ये है कि जो कंपनी है इसकी जो मैनेजमेंट है काफ़ी ऑनेस्ट और काफ़ी अच्छे मैनेजमेंट है और ये इसका डिविडेंड पेइंग का रिकॉर्ड बहुत अच्छा रहा है। अगर इस साल को छोड़ दें, कोरोना काल में छोड़ दें, तो इस साल और एक दो साल और अगर छोड़ दें तो पिछले 20 सालों में उन्होंने बहुत ही अच्छा डिविडेंड दिया है। और इन्होंने पिछले सात साल में अपने जो सेल्स है इसको डबल भी किया है। इसने अपने डेट को भी रिड्यूस किया है। इसका जो प्रेजेंस है पूरा वैल्यू चेन में है, जैसे कि ये cotton yarn बनाती है, नीटिंग है, फैब्रिक्स है, ड्रेस मटेरियल है, इनका खुद का एक ब्रांड है, तो बहुत कुछ बनाती है। और इनका एक्सपोर्ट प्रेजेंस भी बहुत अच्छा है, 25% ऑफ सेल्स जो है इनका एक्सपोर्ट से ही होता है। इन्होंने बहुत सारी कंपनियों के साथ जॉइंट वेंचर किया है, जैसे कि ये कंपनी है यूएसए की ब्रांड डॉट इंटरनेशनल है, इंटीमार्क ऑफ मैक्सिको, तो इसके थ्रू इनका एक ग्लोबल ब्रांड बन गया है, इनका एक एक्सपोर्ट भी बहुत अच्छा हो रहा है। इनका जो दूसरा बिजनेस है विंड पावर एनर्जी का, इससे 30 मेगावाट का एनर्जी भी जनरेट करते हैं, पावर भी जनरेट करते हैं।
तो ये सब जो पॉइंट्स है जिसके कारण मैंने इस कंपनी को सेलेक्ट किया है। और जैसा कि मैंने आपको बताया कि Textile company पिछले कुछ सालों से उतना फेवरेबल नहीं रहा है, लेकिन उतना अच्छा नहीं रहा, फिर भी उन्होंने अपने डेट को रिड्यूस किया है। और इसका जो प्रेजेंस है, इसका जो अपना ब्रांड है बिल्ड्स, उसका भी बहुत ही अच्छा रिटेल मार्केट में उसका अच्छी पकड़ है। और इनका तमिलनाडु में बहुत सारे स्टोर्स हैं जिसमें वो अपने ब्रांड के अंदर मेंस, वुमेन एंड किड्स के इनर वेयर और दूसरे गारमेंट्स बेचते हैं। और ये अपना ब्रांड को फ्लिपकार्ट के थ्रू भी बेचते हैं। ये भी हो सकता है कि ये जो इनका जो गारमेंट बनाने की कंपनी है, गारमेंट बनाने का जो सेक्शन है, हो सकता है वो इसे अलग कर दे, अपने कंपनी से अलग इसे सेल कर दे या अलग लिस्ट कर दे, तो ऐसा भी हो सकता है, इसका भी बेनिफिट मिलेगा। तो शेयर होल्डर पैटर्न अगर देखें सितंबर 2020 का, तो उसके अनुसार जो प्रमोटर्स हैं, प्रमोटर्स के पास इसका 55% शेयर्स है और कोई भी शेयर्स प्लेज नहीं है। और जो एच एन आई है उनके पास 13.87% है, जो दूसरे बड़े इंस्टीट्यूशन है उनके पास 22% है। और सबसे बड़ी बात यह है कि इस कंपनी का जो शेयर्स है रिटेलर के पास ओनली 8% है, ओनली 13 लाख शेयर्स है जो कि रिटेल के पास है, जो कि मार्केट में ट्रेड हो रहा है। और जो बड़े बड़े कंपनी है वो अगर इससे कुछ शेयर्स उठा लेती है तो फिर मार्केट में कोई सेलर ही नहीं बचेगा, और जब कोई सेलर नहीं होगा तो फिर अपर सर्किट लगना स्टार्ट हो जाएगा। तो मुझे लगता है कि अगले 2-3 क्वार्टर में ऐसा हो सकता है कि अपर सर्किट भी जाए। तो चलिए अब देखते हैं कि इसके में और भी पॉजिटिव ट्रिगर्स क्या है। तो जैसा कि मैंने पहले भी बताया कि cotton yarn का प्राइस इंक्रीज हो रहा है, एक्सपोर्ट्स के ऑर्डर इंक्रीज हो रहे हैं, एक्सपोर्ट्स अभी ज़्यादा होने लगा है। और 2021 के बजट में इसके ऊपर एक नई पॉलिसी भी आ सकती है। Textile company पे एक नया पॉलिसी आ सकती है, क्योंकि Textile company जो है एक बहुत ही एम्प्लॉयमेंट जनरेटर कंपनी है। तो इस पर एक नई पॉलिसी आएगी तो आप अच्छा होगा कि बजट से पहले बजट से पहले अगर इस शेयर को खरीद लेते हैं तो इसका बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा मिल सकता है। अब देखते हैं कि इसमें रिस्क फैक्टर क्या हो सकता है, क्या है जो कि निगेटिव हो सकता है इस कंपनी के लिए। तो जैसा कि आप जानते हैं कि यूएसए में गवर्नमेंट चेंज होने वाली है, तो जो नई गवर्नमेंट आती है उनका चाइनीज़ के प्रति क्या रुख होता है। तो अगर चाइनीज़ प्रोडक्ट के प्रति अगर क्या रुख है, अगर उस पर से वो बैन हटा लेते हैं, जो अभी उन्होंने XPCC company में बैन लगाया है उसे हटा लेते हैं, वहाँ से cotton इंपोर्ट पे बैन हटा लेते हैं, तो ये एक निगेटिव हो सकता है। लेकिन जिस तरह से इंफॉर्मेशन वहाँ से आ रही है उससे यही लगता है कि अभी यूएसए किसी एक कंपनी पे डिपेंड नहीं रहना चाहती है, वो एक हमेशा एक अल्टरनेटिव सोर्स की तलाश में रहती है और भी अल्टरनेटिव सोर्स बना के रखेगी। और जैसा कि आप जानते हैं कि India cotton yarn में का सबसे बड़ा प्रोड्यूसर कंपनी है, तो इसलिए India का एक बहुत ही अच्छा अल्टरनेटिव उनके लिए रहेगा। और ये ट्रेंड जो है India से जो इंपोर्ट अभी कर रहे हैं, ये एक मुझे लगता है आगे भी कंटिन्यू रहेगा। तो मुझे कुछ खास ज़्यादा निगेटिव नहीं लगता है ये।
तो चलिए मैं आपको एक डिस्क्लोजर दे दूं कि मैं इसको कैसे ट्रेड कर रहा हूं। तो जब से ये यूएसए की न्यूज़ आई है उसके बाद थोड़ा प्राइस ऑलरेडी बढ़ चुका है, तो इसमें मुझे लगता है कि हो सकता है कि इसमें प्राइस थोड़ा नीचे भी आए, तो मैं इसमें स्मॉल स्मॉल क्वांटिटी खरीदना स्टार्ट कर दिया हूँ। 135 के आसपास मैंने कुछ ख़रीदा है और अगर थोड़ा नीचे आता है 110, 125 तक आता है तो मैं थोड़ा और भी ख़रीदूँगा। हालांकि मुझे लगता नहीं कि 110 आएगा, लेकिन जैसे जैसे थोड़ा नीचे आएगा मैं इसमें थोड़ा खरीदूँगा और जितना क्वांटिटी मैं खरीद रहा हूँ उसके आधा को मैं लॉन्ग टर्म के लिए रखूँगा और आधा को मैं ट्रेड करता रहूँगा। और जैसा कि मैंने पहले बताया कि इसका रिटेल पोर्शन बहुत ही कम है, ओनली 13 लाख शेयर्स रिटेल में है और इसमें से कुछ शेयर हो सकता है कि बड़े प्लेयर्स खरीदेंगे तो उसके बाद मार्केट में बहुत ही कम स्टॉक रहेगा, तो उसके बाद ये कंटिन्यूअस अपर सर्किट भी जा सकती है। और इसमें आपको अगर इसमें आप इन्वेस्ट करते हैं तो आपको ध्यान रखना है कि जो कॉटन का प्राइस है उस पर थोड़ा सा वॉच करना है, उस पर थोड़ा देखना है कि कॉटन का प्राइस अगर गिरता है, नीचे गिरता है तो एक नेगेटिव हो सकता है। अदरवाइज मुझे तो अभी अगले 2-3 क्वार्टर के लिए बहुत ही पॉजिटिव लग रहा है। तो दोस्तों ये था आज का मेरा एनालिसिस। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा और ऐसे एनालिसिस आपको और चाहिए तो प्लीज़ आप मुझे थोड़ा मोटिवेट कीजिए। और मोटिवेट करने के लिए आप मुझे लाइक बटन पर क्लिक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, अपने दोस्तों को ज़रूर शेयर करें। Thank you, जय हिंद।